हाई गाईज वेलकम बैग तो माई चैनल फ्रेंड्स यह मेरा मल्टिप्लिकेशन ग्लास 11 है और आज की ग्लास में हम सीखने वाले हैं कि किस तरीके से हम बिना लर्न की यह 17 की टेवल फिंगर्स में विदिन सेकंड्स कर सकते हैं मगर उससे पहले प्रीज मेरी चैनल को लाइक, शियर और सबस्क्राइब जरूर कर दीजेगा और अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चे बैकस का कूर्स करके बड़े-बड़े नंबर का कैल्कुलेशन माइं में ही विदिन सेकंड्स कर पाएं यह आप चाहते हैं कि आपके बच्चे जावा स्क्रिप्ट कोडिंग सीख कर बच्पन में ही गेम डिवलपर बने तो हमारे चिच्चूट आवा अकाडमी में फ्री डेमो क्लास जरूर बुक कर लीजेगा फोर नंबर स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहा है तो चलिए मों क्लास स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स अगर आप चैनल पे नहीं है और आपको एडिशन और सिप्ट्रेक्शन का फिंगर में रिप्रेजेंट करना नहीं आता है नंबर तो मेरा एडिशन और सिप्रेक्शन का सीरीज जरूर देख लिजेगा राइट हैंड में हम वन स्प्लेज रिप्रेजेंट करते हैं फ्रेंड्स लेफ्रेंड में हम टेंस प्लेजेंट करते हैं और राइट हैंड में हम हंडिशन पी रिप्रेजेंट करते हैं और लेफ्रेंड में हम थाउजन रिप्रेजेंट करते हैं अब बात कर लेते हैं रूल्स की, पहला रूल है multiplication का कि हमें number 9 तक का table जरूर आना चाहिए, second rule है कि हमें देखना होता है कितने digit है, अभी हमारा 2 digit into 1 digit का multiplication चल रहा है friends, यानि total 3 digit है, तो answer हमारा हमेशा 100 से start होगा, अगर ये 2 digit into 2 digit का multiplication होता, यानि 4 digit हो जाते है total, तो answer हमारा 1000 से start होता, वो भी मैं आपको सिखाऊंगी आणिवाली classes में, अब हमें क्या करना होता है, फोस नंबर को हमें multiply करना होता है, और hundreds और tens में उसका answer represent करना होता है, उसके बाद second number को multiply करना होता है, और उसका answer हमें 10s और ones में represent करना होता है, R senators, जो भी हम multiply कर रहें, answer हमेशा या तो हमारा one digit में आएगा, या तो हमारा two digit में, three digit में कभी भी नहीं आठा friends, और जब अगर हमारा answer two digit में आ रहा है, तो हमें कुछ भी करने की जरूदती, simple हमें an number put करना होता है, मगर answer अगर हमारा 1 digit में आ रहा है तो हमें क्या करता है एक 0 लगा करके आगे 2 digit पे उसने convert करना होता है तो चलिए अब हम स्टार्ट करते है 17 गोंजा 1 मंजा 1 100 में 0, 10 में 1 7 मंजा 7 7 answer 1, 7, 17 17 गोंजा 1, 2 गोंजा 2 100 में 0, 10 में 2 100 में 0, 10 में 2 7, 2's are 14 10 में 1, 1's में 4 10 में 1, 1's में 4 answer 34 next 17, 3's are 1, 3's are 3 100 में 0, 10 में 3 100 में 0, 10 में 3 7, 3's are 21 10 में 2, 1's में 1 10 में 2, 1's में 1 1's में तो हम 1 add कर लेगे 10 में 2 कैसे add करेंगे 20 कैसे add करेंगे तो प्लस 2 का friends formula होता है माइनस 3 प्लस 5 तो प्लस 20 का कितना होगा माइनस 30 प्लस 50 तो अगसर कितना चाहेगा 51 Next, 17 fours आप 1 fours आप 4 100s में 0, 10s में 4 100s में 0, 10s में 4 7 fours आप 28 10s में 2, 10s में 8 10s में 2, 10s में 8 अब 8 तो हम friends add कर लेंगे मगर हम 10s में 2 यानि 20 कैसे add करेंगे तो प्लस 2 का formula होता है माइनस 3 प्लस 5 तो प्लस 20 का कितना होगा माइनस 30 प्लस 50 तो अगसर कितना चाहेगा हमारा 68 Next, 17 fives आप 1 fives आप 5 100s में 0, 10s में 5 100s में 0, 10s में 5 7 fives आप 35 10s में 30, 1s में 5 अंसर कितना चाहेगा? 85 50, 60, 70, 80 85 Next, 17 sixs आप 1 sixs आप 6 100s में 0, 10s में 6 100s में 0, 10s में 6 7 sixs आप 42 10s में 4, 1s में 2 अब 1s में तो हम 2 add कर लेंगे 10s में 4 यानि 40 कैसे add करेंगे तो plus 4 का formula होता है minus 1 plus 5 तो plus 40 का कितना होगा? minus 10 plus 50 अब plus 50 हो नहीं सकता क्योंकि already 50 हो पन है तो plus 5 का formula होता है minus 5 plus 10 तो plus 50 का कितना होगा? minus 50 plus 100 understood? तो 100s में 1 है 10s में 0 है 1s में कितना है? 1, 2 तो अमसर कितना जेगा? 1, 0, 2 1, 100, 2 Next 17 7s आ 1 7s आ 7 100s में 0 10s में 7 100s में 0 10s में 7 7 7s आ 49 10s में 4 1s में 9 अब 1s में तो 9 add हो गया 10s में 4 कैसे add होगा? यानि 40 कैसे add होगा? तो plus 4 का formula minus 1 plus 5 तो plus 40 का formula minus 10 plus 50 अब अभी भी हमारा 50 add नहीं हो सकता तो plus 5 का formula minus 5 plus 10 होता है friends तो plus 50 का कितना होगा? minus 50 plus 100 तो अंसर कितना जाएगा? 1 100 में 1 है 10s में भी 1 है और 1s में कितना है? 5, 6, 7, 8, 9 यानि 1, 1, 9 119 10 is the answer Next 17 8s आ 1 8s आ 8 100s में 0 10s में 8 7 8s आ 56 10s में 5 1s में 6 10s में 5 1s में 6 अब 1s में 6 add कर ले आप 10s में 5 यानि 50 कैसे add कर ले? तो plus 5 का formula friends minus 5 plus 10 तो plus 50 का formula minus 50 plus 100 तो अंसर कितना जाएगा? देखे 100 100 में 1 है 10s में 10 20, 30 30 है 1s में कितना है? 5, 6 यानि 1, 3, 6 136 इस दा आंसर Next 17 9s आ 1 9s आ 9 100s में 0 10s में 9 7 9s आ 63 10s में 6 1s में 3 अब 1s में 3 तो हम बना लेंगे friends मगर 10s में हम 6 कैसे add करेंगे? यानि कि 60 कैसे add करेंगे? तो plus 6 का formula होता है minus 4 plus 10 तो plus 60 का कितना होगा? minus 40 plus 100 तो अंसर कितना आजाएगा? 153 100s में 1 है 10s में 50 और 1s में 1, 2, 3 अंसर कितना आजाएगा? 153 17 10s आ friends इसमें कुछ भी नहीं करना 17 10s आ 170 बस एक 0 लगाना है आपको ठीक है? और friends अगर आपको ये अच्छे से समझ में आ गया है तो चलिए हम Mastermind कृतिका को पुलाते हैं और इसके साथ आप वास्ट मोड में करें कृतिका प्लीज काम हाइ रेडी कृतिका? ये इस आम रेडी friends रेडी? ओके 17 1s आ 1 1 जा 1 1 7 जा 7 अंसर इस 17 17 2s आ 1 2 जा 2 7 2 जा 14 आंसर इस 34 17 3s आ 1 3 3 weel 3 7 3 जा 21 सर इस 51 17 4s आ 1 4 जा 4 7 4 जा 28 Jack 27 5 जा 1 5 जा 5 75 Sam 5 जा 35 सर इस 85 76 जा 1 7 6 6 7 जा 42 อนसर is 102 17 7 1 7 7 7 7 7 7 जा 49 unlock 만 119 79 जा 1 8 8 7 8 जा 56 hic colamaan 136 79 जा 199-79-63 answer is 153 very good kritika good job bye friends friends I hope आप में भी बिल्कुल speed match कर लिया होगा अगर कर लिया that means practice बिल्कुल अच्छी जा रही आपकी और अगर नहीं जा रही मतलब थोड़ी से practice all करना है आपको बिलते हैं next video में table of 18 के साथ till then bye bye friends like to subscribe जरूर कर लिया है न okay bye bye आपको बिल्कुल